प्रणाम, आप सबके लिए बहुत प्रार्थना है। इस समय पूरा संसार इस corona virus आपदा से ग्रसित है, भयभीत है और स्थिति बड़ी दयनीय है। किसी को समझ नहीं आ रहा है कि क्या करना है। ऐसी ऐसी सिचुएशन में आप विचार करिए कि आप अपने आप को कैसे सुरक्षित करेंगे, ये बहुत ज़रूरी होगा। सरकार की तरफ से जितनी भी प्रोटोकॉल आ रही हैं उसको बहुत संयमित होकर बड़ी सावधानी से उसको फॉलो करें, चाहे वो मास्क पहनने को हो, चाहे वो हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करने को हो। आपको किसी भी तरह से कोई चीज़ रोकनी नहीं चाहिए, आपको ये सब करना चाहिए। फिर बात आती है जब इसका उपाय ही नहीं है तो हम क्या करें। ये समय है आपको समझने का कि पृथ्वी पर कभी भी कुछ भी हो सकता है और कई चीज़ें मनुष्य के हाथों के परे की होती हैं, उसकी समझ से भी परे होती हैं। आप इस समय अपनी प्रार्थनाओं को यदि मजबूत कर सके, शक्तिशाली कर सके, तो आपको उसका ज़रूर लाभ होगा। आप पृथ्वी से क्षमा याचना करें कि ऐसा क्यों हो गया, ऐसा क्या गलत हुआ कि इस प्रकार से आपको आपकी ऐसी परिस्थिति हो गई, तो उसके लिए आप क्षमा याचना करें, प्रार्थना करें। और अब ये बहुत अच्छा समय है आपके लिए ये समझने का कि शरीर का जो इम्यून सिस्टम है, यदि वो शक्तिशाली होगा तो किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो, चाहे वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, चाहे वो वायरल इन्फेक्शन हो, आपके शरीर को कोई डिस्टर्ब नहीं कर सकता, आपको किसी भी प्रकार से कोई हानि नहीं पहुंचा सकता। तो अब समय है आपको अपने yoga को और आगे ले जाने का। कुछ आसन है जो मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहूँगा। पहला आसन है पश्चिमोत्तान आसन, दूसरा आसन है हलासन, तीसरा आसन होगा धनुरासन, चौथा आसन है चक्रासन और पांचवा पद्मासन। ये पांचों आसनों को बड़े गंभीर रूप से अपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाने के लिए ऐसा विचार रखकर आप इनका अभ्यास करें। बहुत अच्छा समय है अपने मनोबल को बढ़ाने का। ये समय है जब आप देख रहे हैं कि पूरी पृथ्वी डरी हुई है और इस डर के समय में आपकी स्थिति कैसी है, क्या आप भी डर गए हैं? इस संसार में कोई भी चीज़ जब आपको डराना शुरू कर देती है तो ये मान के चलें कि आप हार जाएंगे, तो आपने डरना नहीं है। और डरता आदमी कब नहीं है? जब उसका मनोबल मजबूत होगा। तो प्राणायाम और ध्यान के माध्यम से आप अपने मनोबल को, अपने आत्मबल को बड़ा बनाओ, शक्तिशाली बनाओ। तो प्राणायाम हो गए अनुलोम विलोम, कपालभाति, खंड प्राणायाम, भ्रामरी प्राणायाम। इन प्राणायाम सबका आप अभ्यास करो। और सबसे ज़रूरी होगा इस समय ध्यान करना। ध्यान के लिए जो जो ध्यान मैं आपको देना चाहता हूँ आज, उसका नाम है ब्रह्मांड ध्यान। तो आप पूरे ब्रह्मांड को अपने आज्ञा चक्र पर लेके आते हो और फिर स्वयं उस ब्रह्मांड में बैठ जाते हो और फिर देखते चले जाते हो कि यहाँ पर क्या होता चला जा रहा है। तो उसकी अनुभूति करना, उससे जो आपके आपके पास जो शक्तियों का आना होता है वो आपके ध्यान बल को, आपके आत्मबल को और और बड़ा बना देता है। तो आपको ब्रह्मांड ध्यान करना चाहिए। इसको करने की विधि है कि आप सुखासन में बैठें, आंखें बंद रखी जाती हैं और फिर आप विजुअलाइज करते हैं, देखते हैं ब्रह्मांड को। ब्रह्मांड आपकी आंखों के आगे प्रकट हो जाए, आप इस प्रकार से अपने ध्यान की शुरुआत करते हैं। और जैसे ही आपको लगता है कि ये ब्रह्मांड आपके आगे प्रकट होना शुरू हुआ है, फिर आप अपनी कल्पना शक्ति से स्वयं को उस ब्रह्मांड के बीच में बिठा देते हो और ब्रह्मांड को देखना शुरू करते हो। तो उसमें सभी ग्रह, मिल्की वे, गैलेक्सीज, दुनिया भर की चीज़ें आपको प्रकट होना शुरू हो जाती हैं। आप उन सबको देखिए, उनका अनुभव लीजिए। उससे आपके मस्तिष्क पे, आपके शरीर पर और आपकी सोच की शक्ति पर एक बहुत अद्भुत प्रभाव पड़ता है और वो प्रभाव सकारात्मक शक्तियों को आगे बढ़ाता है। तो ये ध्यान होगा। ऐसे कुछ आसन आपको मैंने बताया, ऐसे कुछ प्राणायाम की विधियां आपको बताई। बहुत आराम से स्थिति को आप देखिए, घबराइए नहीं, पैनिक मत लीजिए। सरकार अपना कार्य कर रही है, डॉक्टर अपना कार्य कर रहे हैं, साइंटिस्ट अपना कार्य कर रहे हैं। इस समय आप अपने घरों में हैं और ये आपके पास एक स्वाध्याय करने का अच्छा समय है। रुको, घबराओ नहीं और किसी भी चीज़ को छोटा मत मानो। ऐसा नहीं इसको आप नज़रअंदाज करना शुरू कर दो कि मुझे कुछ नहीं होगा। जिन जिन को हुआ, आप उनका अगर मैसेज अगर आप सुन पाए, देख पाए, तो पाएंगे कि वो भी यही कह रहे थे कि मुझे कैसे हो गया, मुझे यकीन नहीं हो रहा। तो कुछ भी किसी के साथ भी हो सकता है, इसलिए सावधानी आपके लिए बहुत ज़रूरी होगी। Precaution is better than cure. ऐसा नहीं कि जब आप इसकी चपेट में आ जाएं तब विचार करें कि मुझे मजाक नहीं बनाना चाहिए था किसी का, मुझे ये नहीं करना चाहिए था, मुझे वो सब चीज़ें करनी चाहिए थी जो मुझे बताई गई थी। तो समय है, समय रहते रहते अगर हम इसको डिफेंस अगर अपना स्ट्रांग बना पाए तो आपको कुछ नहीं होगा, लेकिन अगर आप कैजुअल रह गए तो फिर स्थिति ठीक नहीं होगी। तो प्रार्थना करें, और मेरी भी प्रार्थना है ब्रह्मांड से, मेरी प्रार्थना है इस परमात्मा से कि इस पृथ्वी पर सभी को सुख दे, शांति दे और इस आपदा के समय में हम सबका आत्मबल बढ़ाए, हम सबका मनोबल बढ़ाए और सबकी रक्षा करे। प्रणाम।